सबसे पहले प्ले स्टोर से हाइवाच प्रो एप को डाउनलोड कर लें उसके बाद डाउनलोडेड एप को ओपन कर लें नोठिकेशन्स अलाव कर दें नेर्भाई डिवाइस इसको एग्री कर दें यहां पर भी एग्री कर दें डिवाईस लुकेशन को आलाव कर दें तो आप एप में लॉगिन हो जाएंगे और एप का खुबसूरत इंठरफ़स देखने को जाएगा कनेक्शन के लिए set टैब में जाएं और bind device के option को touch करें इसको ok करें location को allow करें और दुबारा bind device option में जाएं इस तरह से searching start हो जाएगी और वाचने मिदर शो होने लग जाएगा और इसको select करें और connection इस तरह से complete हो जाएगा home tab में steps, distance, health वगेरा का data मिल जाता है यहां से आप देख सकते हैं कि वाच connected है इस तरह से wake up gesture या wrist sense option को on कर सकते हैं alarm settings है sedentary remainder है find device option है remote shutter है message push में जिन apps के notifications आप आज पर देखना चाते हैं उनको यहां से allow कर सकते हैं frequent contact settings है dial push option है बेशमार free dials आपको यहां से मिल जाएंगे कर दोड़े में इसलिए कर दो देख में कि अईक कर दो दोड़े जाहां से अपर में एक तो यहां पर रप टो दो कि अ घाएंगे कर दो दो ई ख, आपको यहांगे कर दो अवरे कर दो बड़े किसी भी डायल को select कर ले और अपनी पिचर को वाल्पेपर पर लगाने के लिए किसी भी डायल में जाकर अपनी पिचर select कर ले और इंस्टाल पर touch कर दे उसका इन्सार बाद आपकी पिचर वाच पर show होने लग जाएगी reset device option है remove connection option है other settings में vibrate settings है motion tab में sports related settings है walk, run, bike mind tab में app name और weekly data chart देखने को मिल जाता है और साथ इसाथ app की details मिल जाती है overall काफी simple और user friendly app है